हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आशीष गौतम के साथ Adda247 हमारे से यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे 25 ऑफ अगस्त की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़। ओके, आप लोगों से गुजारिश है प्लीज़ यार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा एक बार if possible.
हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप।
आज हम लोग वन लाइनर फॉर्म में भी न्यूज़ का डिस्कशन करेंगे, एमसीक्यू फॉर्म में भी करेंगे और ओवरऑल न्यूज़ का डिस्कशन तो करेंगे। ओके, सबसे पहले बढ़ते हैं मोटिवेशनल कोट की तरफ। Our reaction to a situation literally has the power to change the situation itself. मैं हमेशा इस बात को हमेशा कहता हूं कि जब कभी भी सिचुएशन आपके सामने होती है, देखो ये चीज़ है ना, ये कुछ हैवी लोडेड शब्द होते हैं। ये लोडेड शब्द ना एक बार में यूं समझ में नहीं आते हैं क्योंकि हम इस परिस्थितियों से गुजरे नहीं होते हैं। इस तरफ अगर पर्दे के आप लोग आते तो हम लोग थोड़ा ज़्यादा भाई परिस्थितियों से गुजर चुके हैं, भाई जॉब कर रहे हैं उससे पहले थोड़ा रहा, फिर अलग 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 तरीके की प्रोफाइल पे काम किया, तो थोड़ा चीज़ समझ में आती हैं कि कहीं ना कहीं आपका जो रिएक्ट करना होता है ना सिचुएशन के बाद, वो जो एक एक छोटा सा एक पॉज आता है कि हाँ एक सिचुएशन थोड़ी आपके लिए खराब हुई या सिचुएशन आपके फेवर में नहीं हुई उस दौरान, तो आप जब रिएक्ट करते हैं ना, वो रिएक्ट करने के बाद कहीं ना कहीं आगे चीजें आगे किस दिशा में चीजें जानी है वो डिपेंड करती हैं। तो मैं हमेशा कहता हूं कि कभी भी जब सिचुएशन खराब होती है या लाइफ में कभी भी कैसी भी परिस्थिति हो, आप बेहतर परिस्थिति में हो या बुरी परिस्थिति में हो, आवेश में आकर आपको कोई भी फैसला नहीं लेना चाहिए। हम लोग बहुत बार ऐसा होता है कि आवेश में आकर कि नहीं यार तुरंत की तुरंत फैसला ले लेते हैं, रादर देन इसके कि उसके उसके कॉन्सिक्वेंसेस कैसे होंगे, इवन उसके डायर कॉन्सिक्वेंसेस कैसे होंगे, उसके परिणाम बुरे कैसे होंगे, ठीक है, इसको सोचे बिना कि हम लोग कभी एनालिसिस ही नहीं करते। और ये ये जो सिचुएशन होती है ना ऐसी, ये आपको कहीं ना कहीं बहुत विकट परिस्थिति में लाके खड़ा कर देती है। तो मैं हमेशा कहता हूं कि लाइफ में जब कभी भी आपको आगे बढ़ना है या आप इस फेज में बढ़ ही रहे, बीइंग ए स्टूडेंट अगर हम लोग बात कर लें, तो फेवर में आपके सिचुएशन शायद मैं यूं कहूं कि बिल्कुल इस तरीके से होंगी कि फेवर में होंगी नहीं, आपके फेवर में सिर्फ वो दिन होगा जिस दिन आपका सिलेक्शन होगा, उसके अलावा हर दिन तक, उससे एक दिन पहले तक आपको यही लगेगा कि लाइफ में मेरे फेवर में कुछ भी नहीं हो रहा। ओके, क्योंकि उस उस ड्यूरिंग that time आपको कहीं ना कहीं सफर करना पड़ेगा और हर कोई करता है और हर कोई करता हुआ आया हुआ आया है। लेकिन उस दौरान हमको कैसे अपने को कूल रखना है, अपने को काम रखना है, एक पॉजिटिव रखना है, वो बहुत जरूरी है। खुद को यहां से हल्का रखिए, पॉजिटिव रखिए, काम रखिए, चीजों को नेगेटिव तौर पर मत लीजिए, चीजों को पॉजिटिव तौर पर लीजिए। सिचुएशन शायद पहली दफा ना बदले, लेकिन हाँ अगर आप इस तरीके से आप काम करोगे ना तो ये आपकी लाइफ में, आपके कल्चर में आ जाएगा कि आपको चीजों को पॉजिटिव वे में लेते हैं, आप चीजों को बड़ा हल्के वे में लेते हैं। हल्के वे में मेरा मतलब है कि अगर चीजें खराब है तो उसको लेकर लोड नहीं ले रहे हो, उसका सॉल्यूशन ढूंढ रहे हो, तो फिर देखना चीजें आपके लिए बेहतर होना शुरू हो जाती हैं। ओके, तो गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय श्री राधे मेरे भाई, सभी को प्यारा सलाम, गुड मॉर्निंग।
चले बड़े आगे सेशन, कुछ हम लोग पढ़ेंगे, वन लाइनर न्यूज पे आएंगे, वन लाइनर के अलावा देन फिर हम बढ़ेंगे इंपॉर्टेंट MCQs की तरफ, देन फिर बढ़ेंगे न्यूज की तरफ। ओके, जरा देखना, फोकस करना। इन जाम्बिया, जाम्बिया में अभी प्रेसिडेंट इलेक्शन हुए थे और वो इलेक्शन किसने जीते हैं, उनका नाम यहां पर है Hakainde, Hakainde Hichilema. Okay, Hakainde Hichilema has won 2021 presidential election of the country. मतलब जाम्बिया में राष्ट्रपति चुनाव किसने जीता है? हाकिंडे, हाकिंडे हिचिलेमा ने। ओके, जाम्बिया की कैपिटल है लुसाका और करेंसी चलती यहां पर क्वाचा। ओके, जा-, Zambia Lusaka kwacha, Zambia Lusaka kwacha. I hope यार दोस्त यहां ये वाला पॉइंट क्लियर होगा। दूसरा, हरियाणा के chief minister Manohar Lal Khattar announce to rename Hisar airport as the Maharaja Agrasen international airport. Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि जो हिसार हवाई अड्डा है, हिसार हवाई अड्डे का नाम बदलकर महाराजा अग्रसेन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किया जाएगा। तो अगेन एक क्वेश्चन हमारे लिए फिर इंपॉर्टेंट बन गया कि कौन सा ये जो आपका महाराजा अग्रसेन इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ये कहां पर लोकेटेड है? हरियाणा के हिसार में लोकेटेड है। ओके, तीसरा मेरे भाई, world water week. World water week एक एनुअल इवेंट है which is organised by Stockholm International Water Institute. तो जो स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट है, इसके द्वारा वर्ल्ड वाटर वीक हर साल ऑर्गेनाइज किया जाता है। इस साल भी ऑर्गेनाइज किया जा रहा है ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर अगस्त से लेकर ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त तक, मतलब 23 से लेकर 27 अगस्त तक ये वर्ल्ड वाटर वीक मनाया जा रहा है। और वर्ल्ड वाटर वीक का जो थीम है, it is building resilience faster. Okay, building resilience faster. Next भाई, 20 ईयर ओल्ड चेस प्लेयर, इनका नाम है Harshit Raja from Pune Maharashtra. Super most important mark कर लीजिएगा इसको कि इंडिया के जो सिक्सटी नाइन्थ ग्रैंड मास्टर बने हैं, ठीक है, सिक्सटी नाइन्थ चेस ग्रैंड मास्टर जो बने हैं, इनका नाम क्या है? Harshit Raja. Harshit Raja is related to chess, ये चेस से संबंधित हैं एंड ये कहां से? महाराष्ट्र से। तो ये चारों आपके सामने जो ये न्यूज आई है back to back, back to back मेरे भाई वन लाइनर फॉर्म में, यहां से डेफिनेटली आपको एक ना एक क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा। Okay, next, Lionel Messi joined star packed Paris Saint Germain. असल में लियोनल मेसी हैं जो, इन्होंने बार्सिलोना जो ये फुटबॉल क्लब है इसको छोड़ना पड़ा इनको। अब उसके बाद इन्होंने एक और जो अब ये जो नया नया जो फुटबॉल क्लब है जिसके साथ ये जुड़े हैं, इसका नाम है पेरिस सेंट जर्मन। मतलब किस कभी ना कभी तो ये एग्जाम में क्वेश्चन बनना ही है, ये इस लेवल का क्वेश्चन है भाई, इतनी बड़ी न्यूज है। लियोनल मेसी ने बार्सिलोना को छोड़ दिया है, अब बार्सिलोना के बाद उन्होंने कौन सा यहां पर क्लब ज्वाइन कर लिया, तो Paris, Paris Saint Germain. Okay, Paris Saint Germain. Next भाई, इंडियन ग्रैंड मास्टर का नाम है जो कि महाराष्ट्र के हैं, रौनक सदवानी। रौनक सदवानी ये महाराष्ट्र से इंडियन ग्रैंड मास्टर यानी कि ये चेस से संबंधित हैं और इन्होंने नाइनटीन्थ, ध्यान से सुनिएगा, नाइनटीन्थ स्पिलिम, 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 स्पिलिम बर्गो ओपन चेस टूर्नामेंट जीता है। असल में ये जो स्पिलिम बर्गो ओपन चेस टूर्नामेंट इटली में रहा था और इटली में ये जो रहा था नाइनटीन्थ, इसको जीता किसने? रौनक सदवानी ने। ओके, और रौनक सदवानी महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र के नागपुर से हैं और ये चेस प्लेयर हैं। ओके, नेक्स्ट भाई, vice president M Venkaiah Naidu unveiled foundation stone. असल में इन्होंने क्या किया है, बेंगलुरु में, बेंगलुरु में वाइस प्रेसिडेंट एम वेंकैया नायडू साहब के द्वारा एक फाउंडेशन स्टोन आधारशिला रखी गई है। अब ये आधारशिला किस चीज की रखी गई है वो जरा समझना। Foundation stone of innovation and development centre, असल में Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research है, इसके एक इनोवेशन एंड डेवलपमेंट सेंटर की आधारशिला बेंगलुरु में रखी गई, किनके द्वारा? एम वेंकैया नायडू साहब के द्वारा। तो रौनक सदवानी ये नाम याद रखेंगे, Paris Saint Germain Lionel Messi नाम याद रखेंगे, plus Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research Bengaluru में एक इनोवेशन और डेवलपमेंट सेंटर की आधारशिला एम वेंकैया नायडू साहब के द्वारा रखी गई थी। क्लियर? नेक्स्ट, ये वन लाइनर पहला आखिरी है, इसके बाद हम लोग फिर एमसीक्यू की तरफ बढ़ेंगे। डीबीएस, इसको ग्लोबल विनर चूज किया गया। मैं तो ये कहूँगा सिर्फ इतना याद रखो कि अभी हाल फिलहाल financial times publication the banker की एक रिपोर्ट रही 2021 innovation in digital banking award. Okay, तो financial times publication the banker ने 2021 innovation in digital banking award में most innovative in digital banking का अवार्ड किसको दिया है? डीबीएस को। बस याद रखिएगा, most innovative in digital banking में मोस्ट इनोवेटिव का अवार्ड किसको दिया गया? डीबीएस को दिया गया। ये वन लाइनर क्वेश्चन ही आपको देखने को मिलेगा। ये जो bank है इसको एशिया पैसिफिक में भी यहां पर विजेता घोषित किया गया। साइबर सिक्योरिटी कैटेगरी में भी सिक्योर सक्सेस और रिमोट वर्किंग सॉल्यूशन के लिए इसको विजेता घोषित किया गया। बट जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि डिजिटल बैंकिंग में मोस्ट इनोवेटिव bank का अवार्ड किसको दिया गया? डीबीएस bank को दिया गया है। ओके, तो ये अपनी बेटा कितनी न्यूज यहां पर हम लोगों ने वन लाइनर फॉर्म में कंप्लीट कर ली है। टोटल मिला के 1 2 3 4 5 6 7 और 8 न्यूज हमारी वन लाइनर फॉर्म में कंप्लीट हो गई। अब बढ़ते हैं यहां पर जरा एमसीक्यू की तरफ। पहला, विच आईआईटी, यार दोस्तों अभी तक अगर सेशन को शेयर नहीं किया है और अगर शेयर नहीं कर पा रहे कोई दिक्कत नहीं, एक बार जरा लाइक कर दीजिए बस, बस एंड तक सेशन को जरूर देखना। आज इंडेक्सेस भी, आज काफी न्यूज है पढ़ने के लिए हमारे पास। Which IIT has developed India's first indigenous motorized wheelchair vehicle New Belt, New Bolt? मतलब कहने का यह है कि एक motorised wheelchair vehicle new Bolt ये किस आईआईटी के द्वारा डेवलप किया गया है?
किस आईआईटी के द्वारा इस व्हीकल को बनाया गया है? ओके, तो देखिए आईआईटी मद्रास अपना राइट आंसर बनता है। ओके, आईआईटी मद्रास। अभी आईआईटी रोपड़ क्यों न्यूज में रहा था, आईआईटी बॉम्बे क्यों न्यूज में रहा था, आईआईटी दिल्ली, आईआईटी हैदराबाद, ये किन किन कारणों की वजह से न्यूज में रहे थे? अभी हम लोगों ने एक रैंकिंग पढ़ी थी, Times Higher Education Asia University ranking, Times Higher Education, Higher Education, Times Higher Education Asia University ranking, okay, Asia University ranking 2021। जो ये Times Higher Education Asia University ranking रहा है, इसमें बेटा आईआईएससी बेंगलुरु, आईआईएससी जो बेंगलोर है ये थर्टी सेवेंथ प्लेस पे था, और आईआईटी रोपड़, इसीलिए मैंने ऑप्शन में रखा था आईआईटी रोपड़ फिफ्टी फिफ्थ प्लेस पे रहा है। ये आईआईटी रोपड़ ये पचपनवें नंबर पे था। और इसी रैंकिंग में टॉप थ्री की बात कर रहा हूं मैं, आईआईटी इंदौर इस टॉप हंड्रेड में जो थे भारत के तीन रहे थे, आईआईएससी बेंगलोर सैंतीसवें नंबर पे, आईआईटी रोपड़ पचपनवें नंबर पे, आईआईटी इंदौर अठहत्तरवें नंबर पे रहा था। और इसी रैंकिंग में सिंघुआ यूनिवर्सिटी, सिंघुआ यूनिवर्सिटी, ठीक है, सिंघुआ यूनिवर्सिटी जो है चाइना का, ये टॉप पर रहा था। तो आईआईटी रोपड़ क्लियर हो गया। इसके अलावा एक और रैंकिंग रही थी QS world university ranking, QS world university ranking, okay. और क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 की बात करें तो इसमें भी आईआईएससी जो बेंगलोर है वो वन डबल सेवन, एक सौ सतहत्तरवें नंबर पे रहा था। यहां पर टॉप 200 में तीन थी। आईआईटी दिल्ली का नाम जरूर याद रखिएगा, आईआईटी दिल्ली ये वन एटी फिफ्थ प्लेस पे रहा था। और आईआई सॉरी आईआई ये जो दोस्त आईआईएससी बेंगलुरु है ना, ये आपका वन एटी सिक्स था, one eighty six IISc Bangalore. IIT Delhi one eighty five था और आईआईटी बॉम्बे था, ये आईआईटी बॉम्बे ये वन डबल सेवन प्लेस पे रहा। तो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 की बात करते हैं, आईआईएससी बेंगलोर 186 हो गया, ओके, आईआईटी दिल्ली 185 हो गया, आई आईआईटी और ये आईआईटी बॉम्बे ये वन डबल सेवन हो गया। इस रैंकिंग में भी एमआईटी यूनिवर्सिटी ने टॉप किया था। देखो दो रैंकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग और Times Higher Education Asia University ranking. तो आईआईटी रोपड़ क्लियर हो गया, आईआईटी दिल्ली क्लियर हो गया, आईआईटी बॉम्बे क्लियर हो गया अपने लिए, आईआईटी मद्रास तो क्लियर है ही, यहां पर आंसर है। आईआईटी हैदराबाद में ज्यादा आईआईटी को इसलिए नहीं पकड़ना क्योंकि कुछ दिन पहले ही मैंने आईआईटी का पूरा रिवीजन कराया था, तो यहां पर याद रख लेना Tihan, T I H A N, Tihan, technology innovation hub on autonomous navigation, technology innovation hub on autonomous navigation. इससे रिलेटेड अगर जब भी बात होगी कि तिहान कहां पर सेटअप है तो अपने लिए आंसर बनेगा आईआईटी हैदराबाद। क्लियर है?
ठीक है मेरे भाई, इसके अलावा और दिमाग में कुछ भी आ रहा हो कि सर ये रहा था वो रहा था तो लिख लो जरा साइड में। आईआईटी हैदराबाद एक कारण से और न्यूज में रहा था, धर्मेंद्र प्रधान साहब है, उन्होंने अभी एक centre of, centre of research and innovation in artificial intelligence, artificial intelligence के क्षेत्र में आईआईटी हैदराबाद में अभी एक centre for research and innovation, इसको दोस्त इनॉग्रेट किया है। ओके, तो ये याद रखना, आईआईटी हैदराबाद में एक centre for research and innovation in artificial intelligence, इसे भी इनॉग्रेट किया गया। और तेहान। क्लियर। नेक्स्ट अगला सवाल, Uttar Pradesh government receive sanction letter of rupees 5100 crore. भाई साहब जरा ऑप्शन देखना, मजा आ जाएगा। कल हम लोगों ने यह पढ़ा था कि उत्तर प्रदेश सरकार को 5100 करोड़ रुपए का लोन दिया गया है पांच सौ चौरानवे kilometre long Ganga expressway project के लिए। और किससे ये लोन मिला है? पंजाब नेशनल bank से ये लोन मिला है 5100 करोड़ रुपए का। सवाल यह है कि इस प्रोजेक्ट की एस्टिमेटेड कॉस्ट कितनी है, इस प्रोजेक्ट की टोटल अनुमानित लागत कितनी है, कि इस प्रोजेक्ट को बनाने में टोटल कितना खर्चा किया जाएगा। तो भाई आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर 2, 36,230 करोड़ रुपए इस प्रोजेक्ट पे खर्च होंगे। बट ऑप्शन नंबर फिफ्थ उठा लो, 1500 करोड़ रुपए। आपको बजट से रिलेटेड मैं चार चीजें बताऊंगा, बजट 2021 और 2022। बजट में यह अनाउंस किया गया था कि जो ये डिजिटल मोड ऑफ पेमेंट है, okay, digital mode of payment है, इसको प्रमोट करना है और इसको प्रमोट करने के लिए एक स्कीम लेकर आई जाएगी और वो जो स्कीम है उस पे जो पैसा खर्च किया जाएगा ये 1500 करोड़ रुपए रहेगा डिजिटल मोड ऑफ पेमेंट को प्रमोट करने के लिए। 34,300 करोड़ रुपए बजट में अनाउंस किए गए थे नेशनल एजुकेशन मिशन के लिए। नेशनल एजुकेशन मिशन के लिए बजट में कितना अमाउंट एलोकेट किया गया है? 34,300 करोड़ रुपए। तो अपना एक ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, ओके। तीसरा मेरे भाई, अभी बजट में हम लोगों ने पढ़ा था कि रिकैपिटलाइजेशन के लिए कितना अमाउंट अलोकेट किया गया है, कि बैंकों का रिकैपिटलाइजेशन किया जा रहा है और उसके लिए भी अमाउंट यहां पर रखा गया। एग्जैक्ट अमाउंट कितना है रिकैपिटलाइजेशन के लिए? इट इज 20,000 करोड़ रुपए, ओके। तो जितने भी पब्लिक सेक्टर bank हैं, पीएसबी हैं, पब्लिक सेक्टर bank सरकारी bank है, उन पब्लिक सेक्टर bank के रिकैपिटलाइजेशन के लिए, ठीक है, कितना अमाउंट रखा गया पुनर्पूंजीकरण के लिए, तो इट इज 20,000 करोड़ रुपीस। अब यहां पर लास्ट बचता है 73,000 करोड़ रुपए, 73,000 करोड़ रुपए। आप लोगों को मैंने मनरेगा पढ़ाया था, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, MNREGA के लिए टोटल अमाउंट कितना अलोकेट किया गया है, तो दोस्त इट इज 73,000 करोड़ रुपए। Mahatma Gandhi National rural employment guarantee act MNREGA. तो भाई देखो पांच ऑप्शन में से मैंने चार ऑप्शन तो बजट के तुम्हें करा दी रिवाइज। 1500 करोड़ रुपए डिजिटल मोड ऑफ पेमेंट को प्रमोट करने के लिए, 73,000 करोड़ रुपए मनरेगा को प्रमोट करने के लिए, 20,000 करोड़ रुपए पब्लिक सेक्टर bank में रिकैपिटलाइजेशन के लिए एंड 34,300 करोड़ रुपए 34,300 करोड़ रुपीज नेशनल एजुकेशन मिशन के लिए बजट में रखा गया है। Next, second edition of joint naval exercise between Indian Navy and Qatar Amiri Emiri Naval Force was conducted in the Persian Gulf. What is the name of exercise? तो भाई इसका आंसर बनता है जैर अल बहर। देखो मैंने कल भी कहा था और आज भी कहूंगा कि जो एक्सरसाइज है ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, सिर्फ एक बार इन्वेस्टमेंट करिए और उसके बाद सिर्फ आपको ये याद रखना है कि कौन सी एक्सरसाइज कहां पर हुई है। आपको ये पहले से पता होगा कि कौन सी एक्सरसाइज किस देश के साथ है। तो जैर अल बहर ये इंडिया और कतर के बीच में एक्सरसाइज है। ओके, पहले ये ध्यान रखते हैं कि किसके साथ कौन सी एक्सरसाइज है। युद्ध अभ्यास इंडिया और यूएसए के बीच में है। ओके, और वज्र प्रहार भी इंडिया और यूएसए के बीच में है। पहली प्रायोरिटी ये होनी चाहिए। डेजर्ट नाइट इंडिया और फ्रांस के बीच में, ओके, और डस्टलिक इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में है, उज्बेकिस्तान के बीच में। तो ये जो जैर अल बहर है अभी पर्सियन गल्फ में आयोजित की गई एक्सरसाइज है। अब जरा समझना ध्यान से और डिटेल में, जो ये युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज है जो कि इंडिया और यूएसए के बीच में है, अभी इसको हाल फिलहाल आयोजित किया गया। अभी हाल फिलहाल इंडिया और यूएसए के बीच में एक एक्सरसाइज है युद्ध अभ्यास, इसको आयोजित किया गया था राजस्थान में। कहां पर बेटा? राजस्थान में। और राजस्थान में भी कहां पर रहा था ये? महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में, महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में। ओके, और इसका ये कौन सा एडिशन रहा था? It was sixteenth edition. तो युद्ध अभ्यास ये जो एक्सरसाइज है इंडिया यूएसए के बीच में राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में रही थी, सोलहवां संस्करण था। वज्र प्रहार एक्सरसाइज हिमाचल प्रदेश में रही थी और हिमाचल प्रदेश के बकलौ में रही थी, बकलौ में। और इसका जो एडिशन था इट वाज इलेवेंथ एडिशन, इसका ये ग्यारहवां संस्करण रहा था, इलेवेंथ एडिशन। ओके, तो दोनों एक्सरसाइज यहां तक क्लियर हो गई। तीसरा आता है फ्रांस के साथ भारत की एक्सरसाइज थी डेजर्ट नाइट। ओके, और ये जो डेजर्ट नाइट एक्सरसाइज है ये राजस्थान के, राजस्थान के जोधपुर में इसको आयोजित किया गया था। राजस्थान के जोधपुर में ये एक्सरसाइज रही थी। डस्टलिक इंपॉर्टेंट है, इसका सेकंड एडिशन था डस्टलिक का, और ये जो डस्टलिक है इसका सेकंड एडिशन उत्तराखंड के, उत्तराखंड के रानीखेत में, उत्तराखंड के रानीखेत में एक जगह है चौबतिया। ओके, उत्तराखंड के रानीखेत में एक जगह चौबतिया, वहां पर इस एक्सरसाइज को डस्टलिक को आयोजित किया गया था। अब मैंने देखो कल तो आपको वो बता दी थी जो पिछली अभी रही है दो तीन दिन में, मतलब दो तीन दिन में क्या, पिछले एक महीने में जितनी भी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज रही है वो हम लोगों ने देख ली थी कल ही, ठीक है। अब ये मैंने कुछ आपको वो करा दी जो प्रीवियस हो चुकी हैं, तो आप लोग दोनों को लिंक करके चलिए, जो रिसेंट की और थोड़ी पुरानी भी हैं, तो दोनों को जब लेकर चलेंगे तो आपका काम बनता चलेगा। जैसे कौनकन, कॉनकन एक्सरसाइज अभी किसके साथ हुई थी? इंडिया और यूके के बीच में ये एक्सरसाइज रही थी कॉनकन। और ये जो कॉनकन एक्सरसाइज है इसमें इंडिया का जो शिप है आईएनएस तबर, इसने पार्टिसिपेट किया था। और ये एक्सरसाइज हुई कहां पर थी? पोर्ट्समाउथ में। पोर्ट्समाउथ, ये वर्ड याद रखना, Portsmouth, P O R T S, P O R T S M O U T H, ठीक है। तो पोर्ट्समाउथ में एक एक्सरसाइज रही थी, कौन-कौन एक्सरसाइज रही थी, इंडिया और यूके के बीच में रही थी। इसके अलावा मैंने कल आपको सी कैट भी पढ़ाया था, एक सी कैट, सी कैट की अगुवाई किसने की थी? यूएस ने इसका नेतृत्व किया था, यूएसए की नेतृत्व में इस एक्सरसाइज को किया गया था, जिसमें इंडियन नेवी ने भी पार्टिसिपेट किया था। और ये सी कैट एक्सरसाइज सिंगापुर में रही थी। और इस एक्सरसाइज का इट वाज ट्वेंटी एडिशन, ये इसका बीसवां संस्करण रहा था। क्लियर है? तो सी कैट एक्सरसाइज भी इंपॉर्टेंट है अपने लिए, कौन कौन एक्सरसाइज भी इंपॉर्टेंट बनेगी। नेक्स्ट मेरे भाई अगला देखते हैं। एक बुक है, इसका नाम है address book, a publishing memoir in the time of Covid is authored by whom. किसके द्वारा एक पुस्तक address book a publishing memoir in the time of Covid लिखी गई है? तो इस पुस्तक को लिखा रितु मेनन ने। रितु मेनन ऑथर है एड्रेस बुक की, एड्रेस बुक किताब की ऑथर रितु मेनन। अब बाकी के ऑप्शन जरा देख लो, बाकी के जितने भी ऑप्शन है। वलेरी, वलेरिया लुइस सेली ने लिखी है the lost children archive. Okay, lost children archive is authored by the Valeria Luiselli. Okay, ये नाम याद रखना है। इसके अलावा दूसरा सखूर राथर के द्वारा किताब लिखी गई life in the clock tower valley. Okay, life in the clock tower valley. तीसरा जुम्पा लाहिड़ी ने किताब लिखी है whereabout. Whereabout is authored by Jhumpa Lahiri. Okay, Jhumpa Lahiri. और नेक्स्ट बेटा Vikram Sampath Savarkar a contested legacy. Okay, Savarkar a contested legacy. आशा करता हूं यार मेरे भाई ये वाला पॉइंट आपके क्लियर रहा होगा, ठीक है। असल में ये जो वलेरिया लुइस सेली है, इन्होंने एक अवार्ड जीता था, इसका नाम है international Dublin, Dublin literary award 2021। तो एग्जामिनर ये भी पूछ सकता है, असल में न्यूज तो यही है कि international Dublin, Dublin literary award 2021 किसके द्वारा जीता गया था? तो ये अवार्ड जीता गया था बेटा लॉस्ट चिल्ड्रन आर्काइव के लिए। मैक्सिकन ऑथर है ये, Mexican, Mexican author Valeria Luiselli ने इस बार 2021 का ये इंटरनेशनल डबलिन लिटरेरी अवार्ड अपने इस नोवेल के लिए जीता था। बाकी इसी के साथ आप लोग याद रख के चलना, ठीक है। नेक्स्ट आगे एक बुक है, इसका नाम है battlefield has been authored by whom. Battlefield पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसके दो ऑथर थे, एक तो विक-, एक तो विश्राम वदेकर थे और दूसरे जेरी पिंटो थे। तो अपना आंसर बनेगा यहां पर ऑप्शन नंबर फिफ्थ, विश्राम वदेकर और जेरी पिंटो ने किताब लिखी, इसका नाम है बैटलफील्ड ओके, अब ये जरा ऑप्शन देखो बाकी के, शिवशंकर मेनन एंड आदित्य गुप्ता। शिवशंकर मेनन की किताब है India and Asian geopolitics the past present, और आदित्य गुप्ता की किताब है seven lesson from Everest expedition learning from life and business. आप देखो अगर ना इतना याद कर पाओ तो इतना याद रख लो, seven lesson from Everest is authored by Aditya Gupta, India and Asian geopolitics it is authored by Shivshankar Menon, और बैटलफील्ड के ऑथर का नाम विश्राम और जैरी। ओके, विश्राम और जैरी। आई होप सो यार दोस्त क्लियर होगा। अगला देखिएगा, sustainable development impact summit, sustainable development impact summit of World Economic Forum to take place virtually from इस डेट से इस डेट, मतलब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंपैक्ट समिट अभी आयोजित किया जाएगा। सवाल यह कि इसकी थीम क्या है, इसका विषय क्या है, तो इसका विषय बनता है भाई shaping an equitable inclusive and sustainable recovery. Okay, यहां पर shaping an equitable inclusive and sustainable recovery, it is the theme of the sustainable development impact summit. ध्यान से सुनिएगा, इस समिट का विषय ये हो गया। अब जरा बाकी के जरा समिट देखिए, जैसे यहां पर ये लिखा हुआ है, ये वाला देखिए theme, BRICS at the rate 15 intra BRICS cooperation for continuity consolidation and consensus. ये ब्रिक्स जो समिट है, ब्रिक्स 2021 का जो समिट है जिसकी अध्यक्षता इंडिया कर रहा है, जो कि आपका थर्टींथ एडिशन है। ओके, इसका जो विषय बनता है वो आपका ब्रिक्स एट द रेट 15, ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, ब्रिक्स एट द रेट 15। इसके अलावा जैसे आपको ने सिक्सटींथ जी ट्वेंटी समिट देखा था, और सिक्सटींथ जो जी ट्वेंटी समिट है जिसकी अध्यक्षता इटली करने जा रहा है, उसकी थीम है पीपल प्लैनेट प्रोस्पेरिटी। ये लिखा ना people planet prosperity, sixteenth G twenty summit. Okay, और जो सिक्सटींथ जी ट्वेंटी समिट 2021 है बेटा, इसकी अध्यक्षता इटली करेगा और इसकी थीम है पीपल प्लैनेट प्रोस्पेरिटी। तो ये क्लियर, ये क्लियर। अब बाकी के देखो दो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दोनों थीम ही, लेकिन ये दोनों रिलेटेड है, किसी समिट से नहीं है, ये आपके किसी डे से रिलेटेड है, किसी पर्टिकुलर डे का थीम है, share fact on drug and save lives. याद आ रहा है कुछ? 26 जून को ये डे ऑब्जर्व किया जाता है, ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जून को ये डे ऑब्जर्व करते हैं। अगर ड्रग पकड़ लोगे तो समझ में आ जाएगा। International day, international day against drug abuse and illicit trafficking. Okay, international day against drug abuse and illicit, illicit trafficking, नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है वो आपका कब ऑब्जर्व किया जाता है? प्रत्येक वर्ष 26 जून को रहता है। और इसका विषय रहा था share fact on drug and save lives. Okay, इसके अलावा ये लास्ट वाला आते हैं विक्टिम्स ऑफ वॉइसेस लीड। अब देखो ये नाम शायद आप लोग इसको रीड करके नहीं पकड़ पा रहे होगे कि विक्टिम्स वाला डे कौन सा है। किसी को आइडिया मेरे भाई? Victims, victims, victim voices lead the way.
World day against trafficking in person, ठीक है, मानव तस्करी के खिलाफ जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ये प्रत्येक वर्ष आपका 30 जुलाई को ऑब्जर्व किया जाता है। और इस डे का विषय रहा था victim voices lead the way, victim voices lead the way. देखो अब यहाँ पर बच्चे थोड़े फंसे होंगे इस वाले सवाल में, क्योंकि थीम को वो लोड ही नहीं लेते हैं, थीम को लेकर समझते ही नहीं है, अरे सर इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में आएगा नहीं, और जब एग्जाम में आ जाता हाथ पैर फूल जाते हैं, अरे भैया त्राहिमाम त्राहिमाम करने लगते हैं, तब ये कैसे होगा। तो भाई इसको पकड़ के चलो, गलती से स्किप मत करो, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। क्लियर है इतना सभी के? एक बार लिख दीजिए यस सर। और अगर जो भी बच्चे भाई सेशन पसंद आ रहा है तो प्लीज यार शेयर जरूर करते चलिएगा। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। International day for remembrance of slave trade and its abolition, ये प्रत्येक वर्ष किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष हम लोग इस दिन को 23 अगस्त को ऑब्जर्व करते हैं। मैंने लास्ट टाइम भी पढ़ाया था कि हम लोग यहां पर दो डे देख रहे हैं अगस्त से रिलेटेड, तीन डे जो कि बैक टू बैक इंपॉर्टेंट बनते हैं, 21, 22 और 23 को। और तीनों ही डे में कॉमन ये है कि तीनों ही डे किसी ना किसी याद में मनाए जाते हैं। कोई किसी पीड़ित की याद में मना रहा है, कोई किसी याद में बना रहा है, कोई किसी याद में बना रहा है। 21, 22, 23। उसके अलावा दो डे इंपॉर्टेंट बनते हैं 19 और 20 के। 19 और 20 का जो डे है उसमें 20 को आता है वर्ल्ड मॉस्क्यूटो डे। ओके, 20 अगस्त को आपका वर्ल्ड मॉस्क्यूटो डे रहता है और 19 अगस्त को रहता है वर्ल्ड फोटोग्राफी डे और वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे। तो 19 अगस्त को कौन सा डे रहा? वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे और world photography day. Okay, world humanitarian day, world photography day. 20 अगस्त को आ गया वर्ल्ड मॉस्क्यूटो डे। मैं पूरे नहीं बता रहा हूं, सिर्फ वर्ल्ड मॉस्क्यूटो डे, सद्भावना दिवस हो गया, ये दो ऑप्शन क्लियर हो गए। अब आते हैं 21 और 22 और 23 पे। तो 21 अगस्त को जो डे याद में मनाया जाता है वो किसकी याद में रहता है? International day of remembrance and tribute to victim of terrorism. Victim of terrorism की याद में जो डे है वो 21 तारीख को आता है। ओके, वॉयलेंस जो हुआ था किसके एवज में हुआ था वॉयलेंस? वॉयलेंस बेटा रिलीजन और रिलीजन, ठीक है, रिलीजन एंड बिलीफ, आप ऐसे ही याद रख पाओगे, पूरा पूरा नहीं पकड़ पाओगे। रिलीजन और बिलीफ की वजह से जो भी वायलेंस हुआ उसके विक्टिम की याद में जो दिन है वो 22 को मनाया जाता है। और 23 वाला तो आपके सामने ही है, स्लेव ट्रेड के अबॉलिशन को लेकर। ओके, स्लेव ट्रेड के अबॉलिशन को लेकर ये 21, 22, 23 को तीन डे इंपॉर्टेंट है, तीनों मनाए जाते हैं। क्लियर है भाई? ठीक है, 21 को एक और डे मना लेते हैं, one world senior citizen day, world senior citizen day. सात सवाल, आठवां सवाल, फिर इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ बढ़ेंगे। ओके, एक जरा देखिएगा, विद विच bank, किस bank के साथ पेटीएम ने अभी एक टाई अप किया है to develop payment gateway, point of sale machine, credit product, जिसमें पेटीएम पोस्टपेड भी है, ठीक है, ईएमआई, ये इजी एमआई, फ्लेक्सी पे, ये सभी को डेवलप करने के लिए पेटीएम ने किस bank के साथ अभी हाल फिलहाल टाई अप किया है? किस bank के साथ अभी bank, मतलब किस bank के साथ पेटीएम का टाई अप रहा है? ये बहुत सिंपल सा सवाल है मेरे भाई। ओके।
बहुत बढ़िया, आंसर अपना बनता है यहां पर। सबसे पहले बनेगा आंसर एचडीएफसी bank के साथ ही कोलैबोरेशन रहा। अभी हम लोगों ने इंडियन bank पढ़ा था, अगर आपको याद आ रहा हो, इंडियन bank, इंडियन bank में अभी एमडी और सीईओ बनाए गए हैं। इनका नाम क्या है? शांति लाल जैन। शांति लाल जैन, इनको एमडी एंड सीईओ बनाया गया इंडियन bank में। निर्मला सीतारमन जी ने उभरते सितारे फंड लॉन्च किया था, उभरते, उभरते सितारे फंड, ओके। और ये जो उभर, उभरते सितारे फंड जो लॉन्च किया गया था, ये स्पेशली किन के लिए था? Export oriented, okay, export oriented small और मिड साइज कंपनी के लिए। यूं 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 याद रख लीजिए कि स्मॉल और मीडियम जो कंपनीज हैं उनके लिए एक्सपोर्ट ओरिएंटेड जो भी कंपनीज हैं उनके लिए उभरते सितारे फंड लॉन्च किया गया था। और इस उभरते सितारे फंड को लखनऊ से लॉन्च किया गया था। और इसको सपोर्ट किस किस bank ने किया था? एक्सपोर्ट इंपोर्ट bank और एग्जिम bank, ठीक है। तो ये याद रखना है कि इसको स्पॉन्सर किसने किया है, तो एग्जिम bank और सिडबी के द्वारा स्पॉन्सर किए गए उभरते सितारे फंड को निर्मला सीतारमन के द्वारा 21 अगस्त को लॉन्च किया गया था। एक्सपोर्ट ओरिएंटेड जो भी स्मॉल और मिड साइज एंटरप्राइजेज है उनके लिए इसको लॉन्च किया गया है। तो ये सिंपल है, दिमाग लगाने वाला है नहीं है डायरेक्ट, बट ये आपके एग्जाम का क्वेश्चन बनना ही है, ठीक है। एक क्वेश्चन यहां से पूछा जाएगा। नेक्स्ट मेरे भाई, अभी रुकना है हम लोग, और भी बहुत सारे पॉइंट है जो कि यहां से रिलेटेड डिस्कस करेंगे। अभी और कौन कौन सा bank न्यूज में रहा था, जैसे आपको याद आ रहा हो, मैंने पिछले हफ्ते की कवर करूंगा, ज्यादा पुराने दिन को नहीं ले जा रहा हूं कि पिछले हफ्ते अभी और भी bank न्यूज में रहे थे। एचडीएफसी bank भी तो न्यूज में रहा था। इसके ऊपर से रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने क्या किया है कि जो रेस्ट्रिक्शन है उनको पार्शियली लिफ्ट कर दिया है। अब ये जो नए क्रेडिट कार्ड है उनको जारी कर सकता है, नए क्रेडिट कार्ड कस्टमर को ऑनबोर्ड कर सकता है, ठीक है। आरबीएल bank के ऊपर भी अभी कुछ किया गया था। सर पे नियर बाई आपको याद है? हाँ मेरे भाई याद है। पे नियर बाई ने अभी वीजा के साथ पार्टनरशिप करी है और आरबीएल bank के साथ पार्टनरशिप करी थी सॉफ्ट पीओएस लॉन्च करने के लिए प्लस एम पीओएस लॉन्च करने के लिए। तो दोस्त soft point of sale terminal और मोबाइल पीओएस टर्मिनल को लॉन्च करने के लिए पे नियर बाई ने वीजा के साथ कोलैबोरेशन किया है। वीजा के साथ साथ आरबीएल bank के साथ भी इसका कोलैबोरेशन रहा था। एचडीएफसी bank ने अभी हाल फिलहाल green and sustainable, green and sustainable fixed deposit launch किया है। तो ये इंपॉर्टेंट बनेगा कि green and sustainable fixed deposit ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? एचडीएफसी bank के द्वारा दोस्त इसे लॉन्च किया गया है। Green and sustainable fixed deposit, okay, green and sustainable ये वर्ड याद रखना, बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूं क्योंकि यहां से क्वेश्चन जरूर एक बनना है आपको। एक्सपोर्ट इंपोर्ट bank ने अभी क्या किया? एक्सपोर्ट इंपोर्ट bank ने, इसने सर एक देश का नाम है सीरिया लियोन, ओके, सीरिया लियोन, और सीरिया लियोन को 30 मिलियन यूएस डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट दी है। तो वहां पर जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है उसके लिए एक्सपोर्ट इंपोर्ट bank के द्वारा क्या किया गया है कि 30 मिलियन यूएस डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट अभी अनाउंस की गई है। आशा करता हूं मेरे भाई यहां तक क्लियर होगा, ओके। अगला सवाल, आखिरी, अच्छा ये आखिरी है यहाँ पर। रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने अभी 27.5 लाख रुपीस की पेनल्टी इंपोज करी है किस bank के ऊपर? तो ये bank था धनलक्ष्मी bank, जिसके ऊपर 27.5 लाख रुपीस की पेनल्टी इंपोज की गई। अब बाकी के ऑप्शन देखो, एयू स्मॉल फाइनेंस bank, इसने क्या किया है? एयू स्मॉल फाइनेंस bank ने, इसने सर अभी एक बदलाव, बदलाव हमसे है करके एक कैंपेन शुरू किया है, बदलाव हमसे है, और इसने इसके लिए ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर दो लोगों को उठा लिया है। एक का नाम है आमिर खान और दूसरे का नाम है क्यारा आडवाणी। ओके, आमिर खान और क्यारा आडवाणी को एयू स्मॉल फाइनेंस bank ने क्या किया है, अपना ब्रांड के, मतलब एक अपना कैंपेन है बदलाव हमसे है, उसके ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर यहां पर इनको अपॉइंट किया है। प्लस इसके अलावा यही जो एयू स्मॉल फाइनेंस bank है, इसने खुद का मतलब क्रेडिट कार्ड भी लॉन्च किया, पहला स्मॉल फाइनेंस bank है जिसने कि खुद का ओन क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, खुद का क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने वाला पहला स्मॉल फाइनेंस bank. और इसने अभी एक डिजिटल bank लॉन्च किया, इसका नाम है A U one zero one, A U one, A U zero one zero one, A U zero one zero one, ये नाम याद रखना, A U zero one zero one, ये एक एप्लीकेशन है जो कि इस bank के द्वारा लॉन्च की गई है। असल में एक इंडियन bank और न्यूज में रहा था, ये जो इंडियन bank है ये न्यूज में अभी और रहा था। इस इंडियन bank ने अभी एक एमओयू साइन किया था पैरालंपिक कमेटी ऑफ इंडिया के साथ, अगर आपको याद आ रहा हो, ठीक है। तो ये जो पैरालंपिक गेम्स हैं, इन पैरालंपिक गेम्स में जो बैंकिंग पार्टनर बना है पैरालंपिक कमेटी ऑफ इंडिया का, ठीक है, उसका बैंकिंग पार्टनर कौन सा bank बना है? इंडियन bank को यहां पर बैंकिंग पार्टनर चुना गया है। तो इसको भी आप लोगों को याद रखना है। आईडीएफसी फर्स्ट bank पे आ जाते हैं, यहां पर आईडीएफसी फर्स्ट bank दे रखा है। आईडीएफसी फर्स्ट bank क्यों न्यूज में रहा था? अभी आईडीएफसी फर्स्ट bank के साथ इंडियन नेवी का कोलैबोरेशन रहा था। ओके, एमओयू साइन किया गया किस चीज के लिए? H O N O U R honour first, एक बैंकिंग सॉल्यूशन को इनिशिएट करने के लिए। तो ये जो ऑनर फर्स्ट बैंकिंग सॉल्यूशन है, इसको इनिशिएट करने के लिए इंडियन नेवी का किस bank के साथ कोलैबोरेशन रहा था? आईडीएफसी फर्स्ट bank के साथ। तो एक ये दो तीन क्लियर हो गया, चौथा मेरे भाई यहां तक सारे ऑप्शन क्लियर हो गए। इसके अलावा नेक्स्ट बढ़ते भाई, सेशन पसंद आ रहा तो लाइक जरूर करते चलिएगा मेरे भाई, ठीक है। कर्नाटक विकास ग्रामीण bank का कोलैबोरेशन रहा था कर्नाटक गवर्नमेंट के साथ, और इन दोनों ने मिलकर अभी क्या लॉन्च किया है? Fruits, F R U I T S, fruits portal. तो कर्नाटक विकास ग्रामीण bank ने कर्नाटक सरकार के साथ मिलकर F R U I T S, ये जो फ्रूट्स पोर्टल है, इसको अभी हाल फिलहाल लॉन्च किया है। क्लियर है भाई? ठीक है, आई होप सो यार सारी चीजें यहां तक बेहतर तरीके से क्लियर रही होंगी। और आपको लगता है कि हाँ यार ये bank इस वजह से न्यूज में रहा है, तो उसको अपनी तरफ से और उठा के लिख लो, ठीक है। कोटक महिंद्रा bank न्यूज में कैसे रहा था? कोटक महिंद्रा bank ने अभी हाल फिलहाल डी आई वाई लॉन्च किया है, डू इट योर सेल्फ। ओके, एक रीपेमेंट प्लेटफॉर्म है do it yourself, it is launch by the Kotak Mahindra bank. Okay, अब बढ़ते हैं आज की पहली न्यूज पे। ये डिटेल में एंड में समझाता हूं RRB वाले बच्चे जो IBPS sbi वाले हैं कि उनको मेंस के लिए क्या करना है, एंड में समझेंगे इसको, आते हैं मुद्दे की बात पर। <clears throat> आज की पहली न्यूज तसल्ली से समझना और तसल्ली से चीजों को देखना।
Indian contingent was led by Haryana से जैवलिन थ्रोअर टेकचंद। अरे सर ये क्या कह रहे हो? अरे भैया कल तो एग्जाम में हमारे क्वेश्चन आ गया, SSC CGL में क्वेश्चन आ गया, ठीक है। और जो अभी यूपी में एग्जाम हुआ था बेटा उसमें कल ही क्वेश्चन पूछा गया है कि फ्लैग बियरर कौन थे पैरालंपिक में। वहां पर तो हम सर टिक करके आए मरियप्पन थंगावेलु। अगर ऑप्शन में टेकचंद नहीं थे तो मरियप्पन थंगावेलु थे, तो वो राइट आंसर बनेगा, क्योंकि ये कल दोपहर में ही चेंज हुए हैं, तो उससे पहले जो आप आंसर टिक कराए वो राइट आंसर है, ठीक है। तो इंडियन कंटिंजेंट के असल में जो ये पैरालंपिक गेम्स हैं, ये पैरालंपिक गेम्स कहां पर हो रहे हैं? टोक्यो में हो रहे हैं, जापान के टोक्यो में। सिक्सटींथ एडिशन हो गया। और इसमें इंडियन कंटिंजेंट को जो मतलब यूं कहे दल को नेतृत्व जो करने वाले थे वो थे मरियप्पन थंगावेलु, जो कि हाई जंपर और तमिलनाडु से थे, बट ये कोविड कांटेक्ट में आ गए, इस वजह से इनको क्वारंटाइन होना पड़ा है। तो इनकी जगह पे टेकचंद साहब है, इनको यहां पर यह कमान दी गई थी और ये जैवलिन थ्रोअर हैं, ठीक है, भाला फेंक से संबंधित तो हरियाणा से हैं। तो मेरे लिए यहां से दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन गए कि ओपनिंग सेरेमनी पे फ्लैग बियरर कौन रहे, टेकचंद रहे, जैवलिन थ्रो से संबंधित है, स्पोर्ट्स पूछेगा और पूछेगा किस स्टेट से हैं। दूसरा मरियप्पन थंगावेलु किस खेल से संबंधित है, हाई जंप से संबंधित है। और मेरे भाई ये क्वेश्चन पूछेगा ये भाई साहब किस स्टेट से हैं, ठीक है, ये कौन बनेगा करोड़पति का क्वेश्चन रहे हैं, यही था मेरे भाई कौन बनेगा करोड़पति का क्वेश्चन भी, ओके। इसके अलावा पैरालंपिक रिलेटेड आपको दो चीजें याद रखनी है जो अभी हाल फिलहाल हुई थी। उसमें एक तो सबसे इंपॉर्टेंट बनता है कि ये जो पैरालंपिक है, इस पैरालंपिक में ऑफिशियल मैस्कॉट क्या है, ओके। पहली चीज तो क्लियर हो गई कि ओपनिंग सेरेमनी पे फ्लैग बीयरर कौन थे। दूसरा इसका थीम सॉन्ग क्या है, थीम सॉन्ग, ये जो थीम सॉन्ग है इसका थीम सॉन्ग क्या है, कर दे कमाल तू, कर दे कमाल तू, कमाल तू, ओके। टोक्यो पैरालंपिक गेम्स का क्या है, ये थीम सॉन्ग है, अनुराग ठाकुर साहब ने लॉन्च किया था और इसको लिखने वाले व्यक्ति का नाम है संजीव सिंह। संजीव सिंह के द्वारा इस कर दे कमाल तू को लिखा गया है। और जो इसका ऑफिशियल मैस्कॉट है समर पैरालंपिक का, इट इज सौमिति, सौमिति, ठीक है, सौमिति, सौमिति, ओके। और ये सौमिति को क्रिएट किसने किया, जो जापानीज आर्टिस्ट है रियो तानीगुची, तानीगुची, ठीक है, रियो तानीगुची के द्वारा सौमिति जो है ये जो ऑफिशियल मैस्कॉट है, ऑफिशियल शुभंकर है 2020 के समर पैरालंपिक का, इसको क्रिएट किया गया है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। तो कितनी चीजें क्लियर हो गई यहां से, थीम सॉन्ग क्लियर हो गया, इसके लिखने वाले व्यक्ति का नाम क्लियर हो गया, थीम सॉन्ग कौन सा है, किसने लॉन्च किया था, सौमिति ऑफिशियल शुभंकर हो गया, रियो तानीगुची जो कि जापान के आर्टिस्ट है इनके द्वारा इसे तैयार किया गया। और इसके इसमें दोस्त टोक्यो जो ये जापान में होने वाला एडिशन कौन सा है, ये जापान के टोक्यो में सिक्सटीन एडिशन है। ओपनिंग सेरेमनी पे फ्लैग बियरर कौन रहे थे, ये सारी चीजें याद रखेंगे, ओके। नेक्स्ट अगला एक बुक, इसका नाम है mission domination an unfinished quest, okay, mission domination an unfinished quest, इसके ऑथर का नाम है बोरिया मजूमदार और कुशान सरकार। तो कुशान सरकार और बोरिया मजूमदार के द्वारा एक किताब को लिखा गया, इसका नाम है mission domination, mission domination. Clear है भाई?
ठीक है, मिशन डोमिनेशन। नेक्स्ट देखिए, इंडिया ने आज दो इंडेक्सेस पढ़ाऊंगा। एक इंडेक्स में इंडिया ने यूएसए को पीछे छोड़ दिया है, ठीक है, और दूसरे इंडेक्स में तो तुम लोग खुद ही देख लोगे कि इंडिया की रैंकिंग क्या है, इंडिया का कौन सा शहर किस रैंकिंग में है, वो पढ़ेंगे हम लोग। ओके, तो जरा तसल्ली से देखो, यहां पर ये न्यूज क्या है कि असल में जो एक यूनाइटेड नेशन है, संयुक्त राष्ट्र है, उसके साथ भारत का कोलैबोरेशन हुआ है। अब ये कोलैबोरेशन का पर्पस क्या है, ये न्यूज वैसे पुरानी है, तब हम लोगों ने ये पढ़ा था कि इंडिया ऐसा ऐसा करने जाएगा और करेगा, लेकिन अब ये हो गया है तो इस न्यूज को हम लोग पढ़ ले रहे हैं। तो ध्यान से सुनिएगा कि इंडिया ने अभी एक टेक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जिसका नाम है यूनाइट अवेयर। इंडिया ने तैयार किया मेरे भाई यूनाइट अवेयर, किसके साथ मिलकर? यूनाइटेड नेशन के साथ मिलकर। ये किसके लिए है? जो United Nation peace keepers force होती हैं उनकी सेफ्टी के लिए और उनकी सिक्योरिटी के लिए। तो United Nation peace keeper force की सेफ्टी के लिए, सिक्योरिटी के लिए इंडिया ने यूनाइटेड नेशन के साथ मिलकर जो एक अभी प्लेटफॉर्म, टेक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया, इसका नाम क्या है? यूनाइट अवेयर। ओके, बस <coughs> इतना याद रखना। <coughs> इसके अलावा ये जो यूनाइटेड नेशन है कब बना था? 24 अक्टूबर 1945 को। ये एग्जाम में क्वेश्चन बना था, इसकी एग्जैक्ट डेट पूछी गई थी 24 ऑफ अक्टूबर 1945। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। इसके सेक्रेटरी जनरल का नाम है एंटोनियो गुटरस। फिर दोबारा से चुने गए एंटोनियो गुटरस साहब। और ये किस कंट्री से है? पुर्तगाल से। ठीक है, किस देश से है? पुर्तगाल से है। ठीक है, अच्छा अब छोटा सा एक सवाल पूछूंगा, वैसे मेंबर कंट्री और बता देता हूं, टोटल मिलाकर 193 कंट्री इसकी मेंबर है। कुल मिलाकर एक सौ तिरानवे देश जो हैं इसके क्या है, मेंबर है। ये मेंबर वाला पूछ लेता है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, और यहां से याद रखनी है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के जो प्रेसिडेंट चुने गए हैं, प्रेसिडेंट वो मालदीव से हैं। ठीक है, मालदीव के जो विदेश मंत्री हैं, ठीक है, उनको यहां पर प्रेसिडेंट चुना गया है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का। सिंपल सा सवाल यह है कि भाई साहब का नाम क्या है, ये आपके एग्जाम का क्वेश्चन है। अब्दुल्ला शाहिद, वेल डन मेरे भाई, अब्दुल्ला शाहिद। ओके, तो ये foreign minister of Maldives Abdulla Shahid है, इनको यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली जो कि सेवेंटी सिक्स्थ है, इसके प्रेसिडेंट के तौर पर, इसके अध्यक्ष के तौर पर चुना गया है। ओके, क्लियर मेरे दोस्त, आगे बढ़ते नेक्स्ट। वर्ल्ड bank, विश्व bank ने एक लॉन्च किया है cyber security multi donor trust fund. भाई साहब आगे बताऊंगा अगले वाले पेज पे इससे रिलेटेड क्या शानदार पॉइंट आएगा। Cyber security multi donor trust fund, ये किसने लॉन्च किया? विश्व bank ने। ओके, और इस फंड के तहत क्या किया जाएगा कि साइबर सिक्योरिटी डेवलपमेंट के क्षेत्र में काम किया जाएगा और सिस्टमेटिक मैनर में साइबर सिक्योरिटी डेवलपमेंट के क्षेत्र में काम करने के लिए cyber security multi donor trust fund बनाया गया। अब ये फंड होगा, इसमें कंट्रीब्यूशन आएगा और उसका फिर इस्तेमाल साइबर सिक्योरिटी डेवलपमेंट के लिए विश्व bank के द्वारा किया जाएगा।
असल में ये जो नया फंड डेवलप किया गया है ना, इसमें जो पार्टनर हैं, इसमें जो वर्ल्ड bank के साथ पार्टनर हैं वो चार कंट्री हैं। कौन कौन से? Estonia, Japan, Germany and Netherland. यही एग्जाम का क्वेश्चन है आपका कि इसमें पार्टनर कौन से कंट्री हैं। एस्टोनिया है, जापान है, जर्मनी है और नीदरलैंड। ओके, एस्टोनिया है, जापान है, जर्मनी है और नीदरलैंड है, ये इसके पार्टनर रहे। क्लियर है भाई? न्यूज क्लियर होनी चाहिए। वर्ल्ड bank की स्थापना कब हुई थी? 1944 में। काम करना कब से चालू किया था? 1945 से। 189 कंट्री इसकी मेंबर है, एक सौ नवासी देश इसके मेंबर हैं। और इसके जो अभी प्रेसिडेंट है इनका नाम है डेविड मलपास। ओके, और डेविड मलपास ये कहां से आते हैं? अमेरिका से, यूएसए से। मतलब वर्ल्ड bank का जो प्रेसिडेंट होते हैं हमेशा वो आपके अमेरिका से ही रहते हैं, ठीक है। तो ये 1944 से शुरू हुआ, 1945 से काम करना स्टार्ट किया, 189 country member, David Malpass president हो गए। और इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है, यूनाइटेड स्टेट यूएस के वॉशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय स्थित है। एक क्वेश्चन जो यहां से बन सकता है वो एक और है कि इसकी एमडी और सीएफओ का नाम क्या है। दोस्त भारत से हैं तो इनका नाम है अंशुला कांत। अंशुला कांत, ये नाम याद रखना, ठीक है, अंशुला कांत। अब लास्ट इंपॉर्टेंट बनता है, इसके टोटल पांच पार्ट है वर्ल्ड bank ग्रुप के, और वर्ल्ड bank ग्रुप के जो पांच पार्ट है यही आपके एग्जाम के क्वेश्चन बनते हैं कि ये पांच पार्ट कौन कौन से। तो एक मीगा है, ठीक है, आईडीए है, एक आईएफसी है, तो मैंने तो ऐसे ही लिख दिया जो मुझे याद है, ठीक है। एक मीगा हो गया, एक आईडीए हो गया, आईएफसी हो गया, एक आईबीआरडी हो गया, ये चार तो याद रहते हैं, एक मैं भूल जाता हूं, आईसीएसआईडी। ओके, तो ये टोटल मिलाकर चार है। आप लोगों के लिए होमवर्क रहेगा, इसकी फुल फॉर्म याद रखना, क्योंकि पिछले हफ्ते ही बताई है मैंने ये वाली कि वर्ल्ड bank ग्रुप के टोटल पांच पार्ट है, एक मीगा है, आईडीए है, आईएफसी है, आईबीआरडी है, आईबीआरडी और बेटा आईसीएसआईडी है। ओके, इसकी फुल फॉर्म आपके लिए होमवर्क रहेगा, इसे ढूंढ के रखना अपने पास। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे न्यूज। अभी देखिएगा तो बैक टू बैक इंडेक्सेस पढ़ने जा रहे हैं और ये दोनों बैक टू बैक इंडेक्सेस बहुत इंपॉर्टेंट है, जरा समझना भाई। सेशन पसंद आ रहा लाइक कर दो यार, छियालीस सौ बच्चे देख रहे हैं, लाइक है नहीं है। अच्छा यार क्यों करते क्यों नहीं हो, हैं? खो जाते हो क्या, हैं? अब मैं तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड तो हूं नहीं हूं, तो मेरे भाई खो जाते हो मेरे में, ऐसे ही काम कर रहे हो तो भाई फटाफट कर दो। अब तुम्हारा पार्टनर तो नहीं, कंटेंट है इसमें, खोते वोते तो हो नहीं हो, फटाफट लाइक वाइक कर दिया करो यार। या किसी ने बोल रखा है कि नहीं बाबू लाइक करोगे तो मुझे करोगे वरना किसी को नहीं करोगे, हैं? ऐसा तो नहीं चल रहा है? कर दे मेरे भाई, जितने भाई बंधु देख रहे हैं फटाफट लाइक ठोक दो। According to Cushman, Cushman and Wakefield, इसने अभी एक इंडेक्स जारी किया 2021 का global manufacturing risk index. Okay, तो ये जो ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स 2021 का जारी किया गया कशमैन एंड वेकफील्ड के द्वारा, इसमें कहना है कि इंडिया ने यूनाइटेड स्टेट को पीछे छोड़ दिया है और वर्ल्ड का second most desired manufacturing hub बन गया। ओ my god, make in India, आत्मनिर्भर भारत, क्या बात है। मतलब कि वर्ल्ड का second most desired manufacturing hub, ठीक है, कहां पर कौन सा है? इंडिया है, आफ्टर यूनाइटेड स्टेट, ठीक है, मतलब आफ्टर चाइना, चाइना के बाद दूसरे नंबर पे ये आ गया, तीसरे नंबर पे इसके बाद यहां पर यूनाइटेड स्टेट है। तो जरा देखिएगा, इंडिया ने।
India had moved up to third place from fourth place last year. Last year मेरे भाई भारत चौथे नंबर पे था, तीसरे नंबर पे आ गया था। अब इंडिया यहां पर दूसरे नंबर पे आ गया चाइना के बाद। जो यूएस है ये थर्ड पोजीशन पे है, इसके बाद कनाडा है, सेज रिपब्लिक है, इंडोनेशिया, लिथुआनिया है, थाईलैंड है, मलेशिया है और पोलैंड है। ओके, क्लियर है भाई? ठीक है, तो ये देखो दोस्त, अगर हम लोग फर्स्ट थ्री कंट्री देखते हैं तो इसमें पहले पे चाइना आ गया, दूसरे पे इंडिया आ गया है और तीसरे पे यूनाइटेड स्टेट है, चौथे नंबर पे कनाडा है, कनाडा, और इसके बाद फिर पांचवें नंबर पे चेक गणराज्य है जिसको सेज रिपब्लिक हम लोग कहते हैं। इंडेक्स का नाम है ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स 2021। इसे जारी किया कसमैन एंड बैकफील्ड के द्वारा इस इंडेक्स को जारी किया गया था, जिसमें इंडिया डिजायर्ड मैन्युफैक्चरिंग हब के मामले में दूसरे नंबर पे है चाइना के बाद। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अगला देखना मेरे दोस्त, डेनमार्क की कैपिटल, इसका नाम है कोपेनहेगन। ओके, डेनमार्क की राजधानी है कोपेनहेगन। ये वर्ल्ड का सेफेस्ट सिटी बना है। ठीक है, फोर्थ एडिशन जो रहा था इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट का सेफ सिटी इंडेक्स, तो इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने एक सेफ सिटी इंडेक्स जारी किया और सेफ सिटी इंडेक्स का फोर्थ एडिशन था। और इस इंडेक्स में डेनमार्क का जो शहर है, जो कैपिटल है डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन, इसको यहां पर वर्ल्ड का सेफेस्ट सिटी डिक्लेयर किया गया है। ओके, तो most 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 important news आ गई यहां पर ये वाली कि वर्ल्ड की सेफेस्ट सिटी कौन सी बनी है सेफ सिटी इंडेक्स के आधार पर इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने जारी किया। तो ये डेनमार्क की कैपिटल बनती है बेटा कोपेनहेगन। अब जरा समझना इस इंडेक्स को। इस इंडेक्स में पांच पिलर बताए गए हैं, digital security, health security, infrastructure security, personal security और एनवायरमेंटल सिक्योरिटी। सर क्या ये एग्जाम में आता है? तो मेरे भाई यस बिल्कुल, ये पिलर पूछ लेगा, ये पैरामीटर्स पूछ लेगा, ये एग्जामिनर बहुत बड़ा वाला मेरे भाई, ये पूछ लेता है। तो आप याद सुनो, ये digital security, health security, infrastructure security, personal security, environmental security, ये पांच पिलर हैं जिनके बेसिस में यहां पर बताया गया है कि कौन सा शहर ज्यादा सिक्योर है। इसमें बोला गया डेनमार्क का जो कैपिटल है कोपेनहेगन, वो तो चलिए टॉप पर है, इसके बाद टोरंटो दूसरे पे, सिंगापुर तीसरे पे, सिडनी चौथे पे और टोक्यो चौथे नंबर पे रहा है, पांचवें नंबर पे रहा। तो देखो उसके बाद दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें पे कौन सा रहा था। अब देखो इसमें मेरी तलाश जो है वो इंडिया के शहरों की है कि भारत का कौन सा शहर किस नंबर पे रहा। तो देखो इसमें आखिरी नंबर पे तो यंगून रहा था, ठीक है, और फिफ्टी सेकेंड लास्ट नंबर पे कराची रहा है सेफेस्ट में। इंडिया का जो मुंबई है ये पचासवें नंबर पे रहा और न्यू दिल्ली अड़तालीसवें नंबर पे। कल मैं जब इसको पढ़ रहा था तो ये मेरे को न्यूज तो कहीं मिल नहीं रही थी ये वाली, इंडिया और न्यू दिल्ली और मुंबई को तो लिखा ही नहीं था। फिर इसके लिए मेरे भाई फिर इसकी रिपोर्ट निकालनी पड़ी और उस रिपोर्ट में टोटल 60 तो शहरों को लिया गया था, मेरे को लगा ज्यादा होंगे, तो 60 मेजर अर्बन एरियाज है उनको आइडेंटिफाई किया गया और इस इंडेक्स को फिर जारी किया गया था। और इस इंडेक्स में जो ये फोर्थ एडिशन है 76 इंडिकेटर थे जिनके बेसिस पर इसको यहां पर जारी किया गया। कहने का अर्थ क्या है वो समझो जरा। यहां पर कवि क्या कहना चाहते हैं, कवि ये कहना चाहते हैं कि वर्ल्ड सेफेस्ट सिटी जो इंडेक्स रहा है डेनमार्क की कैपिटल कोपेनहेगन ने टॉप किया, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने यहां पर जारी किया। इस इंडेक्स में टोटल 5 पिलर है, 5 डोमेन है, इनके आधार पर जारी किया गया। 76 इंडिकेटर के बेसिस पे 60 मेजर सिटीज रही थी। पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें पे हम लोगों ने पढ़ लिया। उसके बाद आखिरी में आते तो 60वें नंबर पे यंगून रहा था और फिफ्टी नाइन्थ प्लेस पे कराची रहा था। अपने भारत की बात कर लेते तो मुंबई का स्थान 50वां है और न्यू दिल्ली का स्थान इसमें 48वां रहा है। ठीक है भाई, क्लियर है सभी के ये? <coughs> अच्छा, छोटा सा एक सवाल पूछता हूं, उसका जवाब तुम लोग दे दोगे, तुम लोग सबके सब बहुत उस्ताद हो। ठीक है, यहां पर यह है कि इस इंडेक्स में जो ये यहां पर लिखा हुआ है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस इंडेक्स जो है, इस इंडेक्स में मेरे भाई कौन सा, मतलब इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस जो यूनिट है इसके द्वारा कौन सा इंडेक्स जारी और किए जाते हैं, ये वाला इंडेक्स जरा बताइए कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट है ये कौन से और इंडेक्स भी जारी करता है। देखो यहीं से पकड़ के चलना पड़ेगा आपको कि ई आई यू जो है ये और कौन कौन से इंडेक्स को जारी करता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मेरे भाई, inclusive internet index, inclusive internet index. इस इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स को इसने फेसबुक के साथ मिलकर लॉन्च किया था इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने, और इसमें जो इंडिया है ये मेरे दोस्त फोर्टी नाइन्थ प्लेस पे रहा था और इसमें जो टॉप पर था वो स्वीडन था। ठीक है, तो इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट का एक और इंडेक्स आपके सामने आ गया और इस इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग क्लियर हो गई, टॉप पर कौन है ये आपके क्लियर हो गया। ओके, इसके अलावा बेटा अभी हम लोगों ने एक और इंडेक्स पढ़ा था, वो रहा था Asia Pacific personalised health index. याद आ रहा होगा आपको, Asia Pacific personalised health index. Okay, और इस Asia Pacific personalised health index को भी ई आई यू ने जारी किया था, ई आई यू ने जारी किया था। इसमें सिंगापुर टॉप पर रहा था बेटा, सिंगापुर। और जो इंडिया की रैंकिंग रही थी, इंडिया इसमें 10वें नंबर पे रहा था। तो Asia Pacific personalised health index में इंडिया की रैंकिंग कौन सी रही, 10वें नंबर पे रहा। टॉप पर कौन सा रहा, तो टॉप पर इसमें सिंगापुर रहा था। ठीक है, सॉरी इस वाले, हाँ इस वाले में सिंगापुर रहा था। ठीक है भाई, क्लियर है नहीं? अभी रुकना नहीं है। इसने अभी एक और इंडेक्स जारी किया था, वो था डेमोक्रेसी इंडेक्स, डेमोक्रेसी इंडेक्स। और जो डेमोक्रेसी इंडेक्स था इसमें इंडिया फिफ्टी थर्ड प्लेस पे रहा था और इसमें भी कौन टॉप पर था, मतलब डेमोक्रेसी इंडेक्स जिसमें इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने जारी किया और इसमें इंडिया की रैंकिंग फिफ्टी थर्ड रही थी, इसमें टॉप पर नॉर्वे था, नॉर्वे।
क्लियर है भाई? नॉर्वे ने इस इंडेक्स को टॉप किया था। और आपके दिमाग में आ रहा हो कि सर और फलाना फलाना इंडेक्स है वो भी लिख लेना, तो मैंने आपको इस इंडेक्स के अलावा तीन इंडेक्स और बता दिए जो इससे लिंक करके आपको चलने हैं। ओके सर, इस इंडेक्सेस की लिस्ट दे दो, ठीक है, मिल जाएगी, सब मिल जाएगा, ठीक है, सब मिल जाएगा, तसल्ली करो, सब मिलेगा, ठीक है। एक ने लिखा सर लिसन टू मी, अच्छा एक सेकंड जरा इसके कमेंट को पढ़ लूं। सर लिसन टू मी, आगे कहाँ है भाई मेरे, लिस्ट दे दो update CM governor exercise Tokyo 2021 की। आहा बहुत बढ़िया बेटे, ठीक है, ये बहुत पुराना है, ये हड़प्पा के टाइम का आया मेरे भाई, लग रहा है मेरे को है बेटा, टोक्यो हो चुका है, कब का पढ़ा चुका हूं। अब जरा देखना यहां पर ध्यान से सुनना, जो ये जीडीपी ग्रोथ रेट है, सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर है, इसको आंका गया है। असल में जो ये स्टेट bank ऑफ इंडिया की एक रिसर्च रिपोर्ट है, इसका नाम है इको रैप रिपोर्ट, और ये जो इको रैप रिपोर्ट है इसको sbi जारी करता है। ओके ठीक है, तो sbi ने अभी एक रिसर्च रिपोर्ट जारी करी, इको रैप रिपोर्ट जारी करी, इसमें कहा है कि इंडिया की पहले क्वार्टर में जो जीडीपी ग्रोथ रेट रहेगी, मैं नहीं पढ़ाता इस वाले को क्योंकि मेरे लिए क्वार्टर इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरे लिए फुल इंपॉर्टेंट है। फुल से मेरा मतलब यहां पर पूरा साल इंपॉर्टेंट है। 2021-22 में मेरे भाई कितनी रहेगी जीडीपी ग्रोथ रेट, एक क्वार्टर का प्रोजेक्शन इन ऐसे sbi sbi की रिपोर्ट से इंपॉर्टेंट नहीं बनता, बट sbi एग्जाम है तो इसलिए इसे पढ़ा रहा हूं कि sbi की इको रैप रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट में बोला गया है कि वित्तीय वर्ष 2021-22 में जो भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट है ये 18.5% रहने का अनुमान है, 18.5% रहने का अनुमान है। ठीक है, इसको याद रखना। क्लियर है? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जरा देखिए, in a big boost to UP defence industrial corridor, UP defence industrial जो कॉरिडोर है उसको और मजबूती देने के लिए जो ब्रह्मोस एरोस्पेस है इसने कहा है कि 300 करोड़ रुपए का एक प्रोडक्शन फैसिलिटी है लखनऊ में सेटअप करेंगे for the BrahMos next generation missile project के लिए। तो BrahMos next generation missile project या ब्रह्मोस एनजी के लिए लखनऊ में यूपी डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के तहत एक प्रोडक्शन फैसिलिटी सेटअप की जाएगी। इसके लिए टोटल अमाउंट कितना रखा गया बेटा? ठीक है, तो यहां पर आंसर मतलब 300 करोड़। ठीक है मेरे भाई, क्लियर है? चलो नेक्स्ट आगे। अब ये जो ब्रह्मोस एरोस्पेस है ये एक जॉइंट वेंचर है between the DRDO defence research development organisation का भारत की और जो रशिया की एनपीओ, एनपीओ ठीक है, माशिन ओस्त्रोएनिया, ओहो मासिन ओस्त्रोएनिया, ठीक है, तो जो एनपीओ मासिन ओस्त्रो, मासिन ओस्त्रो, ओस्त्रोयेनिया है ये रशिया की है और भारत की डीआरडीओ के बीच में एक ज्वाइंट वेंचर है ब्रह्मोस एरोस्पेस, जो कि वर्ल्ड का fastest supersonic cruise missile BrahMos इसके तहत तैयार किया जा रहा है। तो लखनऊ 6 नोड में से है, इसके अलावा यूपी में और कानपुर है, झांसी है, आगरा है, चित्रकूट है, अलीगढ़ है। इन्हें रीड कर लेना, मेरे लिए सबसे पहली वाली लाइन इंपॉर्टेंट बनेगी। ओके चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगला। अबे न्यूज देखो, अभी तो न्यूज बहुत शानदार है, अभी तो 15 मिनट सेशन और चलेगा, ठीक है, जरा देखना।
इन्फोसिस की बात करते हैं, Infosys limited fourth Indian company बन गई है जिसने कि मार्केट कैपिटलाइजेशन 100 बिलियन का क्रॉस कर दिया। तो दोस्त देखो 100 बिलियन का मार्केट कैपिटलाइजेशन क्रॉस करने वाली और कंपनीज कौन-कौन सी हैं? टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज है, रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड है और एचडीएफसी bank है। ये वो हैं जिन्होंने हंड्रेड मिलियन, 100 बिलियन का मार्केट कैपिटलाइजेशन बाजार पूंजीकरण क्रॉस कर दिया है। ओके, बाजार पूंजीकरण को शॉर्ट में हम लोग एम कैप बोलते हैं। अब इसके बाद फोर्थ इंडियन कंपनी कौन सी बनी है जिस जो कि उसका नाम है इन्फोसिस लिमिटेड। तो कहने का तात्पर्य है कि इन्फो ये यहां पर TCS, Reliance industry limited, HDFC bank के बाद फोर्थ कंपनी कौन सी है जिसने 100 बिलियन का मार्केट कैपिटलाइजेशन क्रॉस कर दिया? तो दोस्त इन्फोसिस लिमिटेड। ओके क्लियर है, इन्फोसिस लिमिटेड ये सुपर मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगा। नेक्स्ट आगे बजाज फिनसर्व, इसको अभी अप्रूवल मिल गई है किससे? Security exchange board of India से, सेबी से। किस चीज के लिए? म्यूचुअल फंड सेटअप करने के लिए। तो बजाज फिनसर्व को म्यूचुअल फंड सेटअप करने के लिए SEBI, security exchange board of India ने अपनी अप्रूवल दे दी है। क्लियर, मोहर लगा दिया मेरे दोस्त। नेक्स्ट आगे लॉकहीड मार्टिन, लॉकहीड मार्टिन ने अभी 328.8 मिलियन यूएस डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट किया भारत सरकार के साथ। लॉकहीड मार्टिन ने 328.8 मिलियन यूएस डॉलर का 5 साल का कॉन्ट्रैक्ट किया है इंडियन Air Force के साथ। किस चीज के लिए? बारह C one thirty Z thirty super Hercules aircraft. पहले तो मुझे लगा सप्लाई के लिए है कि ये भारत को देगा, बट ऐसा नहीं है। C one thirty J thirty super Hercules जो एयरक्राफ्ट है, इनके मेंटेनेंस को लेकर 328 मिलियन यूएस डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट 5 साल का लॉकहीड मार्टिन के साथ किया गया है। भाई ये जितनी भी डिफेंस की न्यूज है ना, इनको हल्के में मत लेना, ठीक है। चाहे उत्तर प्रदेश वाली उठा लो, चाहे ये वाली उठा लो, ठीक है, सारी की सारी पढ़ के चलनी है, ठीक है। नेक्स्ट आगे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर का नाम है अजीत डोभाल। अपने इन्होंने इलेवेंथ जो ब्रिक्स, ब्रिक्स मीटिंग रही थी एनएसए की, मतलब देखो ब्रिक्स मतलब है Brazil, Russia, India, China, South Africa, तो इन देशों की जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है उनकी इलेवेंथ मीटिंग रही थी, मतलब इन देशों के, ब्रिक्स देशों के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की मीटिंग रही थी। और इलेवेंथ मीटिंग में अजीत डोभाल साहब है जो भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, इन्होंने भी शिरकत करी थी। Okay clear. RRB target batch क्या? अरे भाई रुक जाओ अभी, बस तसल्ली कर लो 5 मिनट और, फिर मैं पूरा का पूरा प्रकाश डालता हूं उन बैचेस पे भी। पाकिस्तान ने बेटा एक फतेह वन जो मिसाइल है इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया। मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम है फतेह वन, इसको अपना दोस्त पड़ोसी देश है, मित्र देश है पाकिस्तान, इसके द्वारा लॉन्च किया गया। तो मेरे लिए फिर इंपॉर्टेंट है कि फतेह वन किस देश का एक मिसाइल है, फतेह वन किस देश का एक मिसाइल है, तो आंसर बनता है भाई ये पाकिस्तान का एक मिसाइल है। जैसे एग्जाम में मैं हमेशा कहता हूं कि सैटेलाइट पूछ ली जाती हैं कि फलानी फलानी सैटेलाइट किस देश की है, जैसे अमेजोनिया वन किस देश की सैटेलाइट है, ओके, तो ये ब्राजील की सैटेलाइट है जिसको इंडिया ने लॉन्च किया है, इसरो ने लॉन्च किया है। तो इस तरीके से आपको याद रखना पड़ेगा फतेह वन मिसाइल किसका, ये पाकिस्तान का है, ठीक है। नेक्स्ट आगे भाई, former India footballer and Olympian O Chandrasekhar, O Chandrasekhar, O Chandrasekhar जो है इंडियन फुटबॉलर थे, इनका निधन हो गया। पूर्व ओलंपियन थे, ओलंपिक की देखो उन्नीस सौ बासठ के एशियन गेम्स में जो इंडियन टीम थी जिसने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता था उसका भी पार्ट रहे। इसके अलावा दोस्त इन जो ये फुटबॉल टीम है भारत की उसने ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया तो उसमें भी ये रहे थे ओ चंद्रशेखर साहब। तो ओ चंद्रशेखर साहब फॉर्मर फुटबॉलर थे, ओलंपियन थे, इनका निधन हो गया। ओके नेक्स्ट, <clears throat> अब जरा देखना कुछ न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट आने वाली है, जैसे कि आइकॉनिक वीक। असल में 23 अगस्त एग्जैक्ट इंपॉर्टेंट बनेगा, 23 अगस्त से लेकर 29 अगस्त तक आजादी का अमृत महोत्सव के तहत आइकॉनिक वीक यहां पर ऑब्जर्व किया जा रहा है। अब इस दौरान बहुत सारे कार्यक्रम इस दौरान होंगे। इस दौरान मेरे भाई नए भारत का नया सफर करके एक डॉक्यूमेंट्री इसको भी शो किया जाएगा जो कि ब्रॉडकास्ट करेगा डीडी नेटवर्क, और भी बहुत सारे फेस्टिवल होंगे, ऑनलाइन फिल्म फेस्टिवल, उसको इस दौरान इस आइकॉनिक वीक के दौरान शोकेस किया जाएगा। लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है कि जो इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर है, मतलब इस सरकार के नारद अब कौन है, अनुराग ठाकुर, जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर भी हैं, इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर भी हैं, हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर से सांसद भी हैं, और मेरे भाई इन्होंने आइकॉनिक वीक है इसको स्टार्ट किया था, लॉन्च किया था। ये 23 अगस्त से लेकर 29 अगस्त तक आजादी का अमृत महोत्सव के एक पार्ट के रूप में मनाया जा रहा है। ओके क्लियर है। नेक्स्ट मेरे भाई अगला देखना, इंडिया की first M R N A, okay M R N A based COVID nineteen vaccine. अभी हम लोगों ने कुछ दिन पहले पढ़ी थी डीएनए बेस्ड वैक्सीन जो कि अप्रूवल दे दी गई है उसको, और इंडिया की फर्स्ट जो M R N A based COVID nineteen vaccine है इसको drug controller general of India से अप्रूवल मिल गई है फेज टू और फेज थ्री के ट्रायल के लिए। तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट यहां पर बनेगा कि इंडिया की पहली जो वैक्सीन है mRNA vaccine, Covid nineteen vaccine है, इसको किससे अप्रूवल मिल गई, drug controller general of India से इसके लिए अप्रूवल मिल गई है। अब जरा कुछ चीजें पकड़ना है इसमें। जेनोवा बायो फार्मास्यूटिकल लिमिटेड है, एक पुणे बेस्ड बायोटेक्नोलॉजी कंपनी है, ये mRNA based COVID nineteen vaccine H G C O nineteen इसके साथ काम कर रही है। तो यहां पर याद रखना आपको कि जेनोवा बायोफार्मास्यूटिकल लिमिटेड जो कि पुणे स्थित एक बायोटेक्नोलॉजी कंपनी है, ये एमआरएनए आधारित कोविड नाइनटीन वैक्सीन HGCO19 पर काम कर रही है। जब ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं ना तो फिर बच्चे करते त्राहिमाम त्राहिमाम, अरे सर ये कैसे हो गया, हम तो ऊपर ऊपर का पढ़ के गए थे, हमने तो दूध पे से मलाई खाई थी बस, हमें कैसे यहां तक पता नहीं था कि इतना डिटेल में पूछ लेगा वो, पूछ लेगा वो कि वैक्सीन का नाम क्या है, एच जी सी ओ नाइनटीन, इसके ऊपर ये की जो कि एक mRNA based COVID nineteen vaccine है, इसके ऊपर जिनेवा बायोफार्मास्यूटिकल काम कर रहा है। ये कहां पर स्थित है, तो ये पुणे स्थित है। इस वैक्सीन को डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के तहत दोस्त पार्टनरशिप में साझेदारी में मिशन कोविड सुरक्षा के तहत तैयार किया जा रहा है। ठीक है, मैसेंजर आरएनए, एमआरएनए की फुल फॉर्म है मैसेंजर आरएनए, ओके। ये एक सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए मॉलिक्यूल होता है मैसेंजर आरएनए, तो आपको याद रखने एमआरएनए की full form messenger RNA, okay. चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेशनल टेलीमेडिसिन सर्विसेज, इसका नाम है ई संजीवनी। अब दोस्त आप लोगों को कभी भी जैसे कभी भी परामर्श वगैरह की जरूरत होती है तो आप यहां पर ई संजीवनी के पास जा सकते हैं ऑनलाइन। ई संजीवनी ओपीडी यहां पर शुरू की गई, स्टे होम ओपीडी, तो घर से बैठ के ही ओपीडी का लाभ लीजिए। तो नेशनल टेलीमेडिसिन जो सर्विस ई संजीवनी है, इसमें मोर देन एक करोड़ टेली कंसल्टेशन हो चुके हैं भारत में। बाप रे बाप, राष्ट्रीय टेलीमेडिसिन सेवा ई संजीवनी ने पूरे भारत में एक करोड़ से अधिक टेली परामर्श आयोजित किए हैं, ठीक है। इसका नाम है ई संजीवनी ओपीडी, ठीक है, ई संजीवनी ओपीडी। तो जो national tele consultation service service है, ये ministry of health and family welfare की है। ये अपने तरीके का पहला ऑनलाइन ओपीडी सर्विस ऑफर की गई है, ठीक है, कंट्री मतलब देश के द्वारा उनके सिटीजन को, तो मतलब भारत में जो भी हमारे देश के नागरिक हैं उन सभी को एक ऑनलाइन ओपीडी सर्विस दी गई है ministry of health and family welfare के तहत। नेशनल टेली कंसल्टेशन सर्विस है ये, ओके। आई होप सो यार ये वाला पॉइंट भी क्लियर होगा। ये वो न्यूज है ना, थोड़ी हिडन में पूछ लेगा। अब देखो यहां पर क्या शानदार न्यूज आई है, एक ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया गया, इसका नाम है युक्त धारा, ठीक है, युक्त धारा क्या नाम है। तो गवर्नमेंट ने अभी एक जियो जियोस्पेशियल प्लानिंग पोर्टल लॉन्च किया है। असल में मनरेगा के तहत क्या किया जा रहा है, पहले भी हम लोग पढ़ चुके हैं कि जो भी मनरेगा के तहत गड्ढे खोदे जा रहे हैं उनकी जियो टैगिंग की जा रही है। होता क्या है ना कि लोग एक ही जगह गड्ढा खोदते फिर भर देते, गड्ढा खोदते फिर भर देते, गड्ढा खोदते फिर भर दे-, भर देते हैं, तो यही काम चलता है। करप्शन तो अपने देश में मेरे भाई रग रग में है, रग रग में, ओके। तो वैसे ही यहां पर क्या बोला है गवर्नमेंट ने, एक यहां पर जियो स्पेशियल प्लानिंग पोर्टल लॉन्च कर दिया, इसका नाम है युक्त धारा। ये उससे संबंधित नहीं है, बट ये geo, geo spatial planning portal Yukt Dhara that will help in facilitating new MNREGA asset. तो न्यू मनरेगा असेट के लिए यहां पर एक नया पोर्टल लॉन्च किया गया, इसका नाम है युक्त धारा, इसको याद रखिएगा। ये remote sensing geographic information system based data होगा, उसके आधार पर यहां पर काम करेगा। तो मेरे लिए यहां पर यह है कि गवर्नमेंट ने अभी हाल फिलहाल एक नया जियो स्पेशियल प्लानिंग पोर्टल लॉन्च किया है जो कि मनरेगा असेट के तहत मेरे भाई फायदा करेगा, लाभ करेगा। इसका नाम क्या है, युक्त धारा। युक्त धारा, ये पोर्टल याद रखना है। ये पोर्टल को लॉन्च किया है गिरिराज सिंह ने, ठीक है। अच्छा, इस वाली बात को जरा कंफर्म करिएगा कि गिरिराज सिंह कहां से, मतलब निर्वाचन क्षेत्र क्या है इनका, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है, इनका निर्वाचन क्षेत्र क्या है, ये ढूंढकर मुझे बताइएगा तुम लोग। सर कल प्यूमा के ब्रांड एम्बेसडर पूछे गए थे, क्या क्वेश्चन था मेरे भाई, एग्जैक्ट बताओ, एग्जैक्ट। अच्छा खत्म हो गया, मेरे को तो लगा ऐसा आज तो इतने उसमें फॉर्म में चल रहे थे, लगा और न्यूज आ जाए तो और भी खत्म कर देंगे, अभी दस बीस हैं। तो आज का सेशन काफी लोडेड सेशन रहा है, न्यूज काफी थे हमारे पास, न्यूज का स्टैंडर्ड भी काफी बढ़िया था, वन लाइनर भी थे, एमसीक्यू भी थे, तो आज का सेशन तो काफी बढ़िया रहा। तुम लोग सेटिस्फाइड हो गए होगे, है ना? आज तो तुम लोग खुश हो जाओगे, हाय क्या बात है सर, आज तो मजा आ गया है, आज तो सारी न्यूज भी मिल गई, एमसीक्यू भी मिल गए, वन लाइनर भी मिल गए, सब मिल गया, बस एक दो लिस्ट और दे दो फिर तो खुश हो जाएंगे।
ये जो RRB का बैच है, आप जरा ध्यान से सुन लो, जो RRB के लिए जा रहे हैं, पीओएन क्लर्क के लिए जा रहे हैं, उसमें इन सभी, जैसे आपको मैथ्स मिल रहा है, रीजनिंग मिल रहा है, इंग्लिश मिल रहा है, हिंदी मिल रहा है, ठीक है, ये सब तो मिल रहा है, कंप्यूटर मिल रहा है। इसके साथ साथ जनरल अवेयरनेस में मैं अपना Current Affairs का बैच भी इसमें ऐड करा दिया हूं, फाइनेंशियल अवेयरनेस का वॉरियर 7.0 भी इसमें ऐड करा दिया है, और स्टैटिक जीके 2.0 बैच भी इसमें ऐड करा दिया है। ये बैच आपका तीन, इसकी डेट एक्सटेंड की गई, 3 सितंबर से ये स्टार्ट होगा। इसमें क्लासेस आपकी 7 पीएम टू 9 पीएम होंगी। इसमें मैं अपना जीए वाला पोर्शन थोड़ा जल्दी स्टार्ट कर लूंगा, रादर देन 3 सितंबर के, उससे पहले ही कर लूंगा, ठीक है। मैं उसकी डेट भी आप लोगों को बता दूंगा, कल तक बता दूंगा इसकी डेट। बट इसमें टाइमिंग जो रहेगी, मेरे फाइन-, मेरा जो करंट अफेयर की टाइमिंग रहेगी वो रहेगी रात को 7 बजे से 9 बजे। और ये जो क्लास रहेंगी मंडे टू फ्राइडे चला करेंगी। इसमें हम लोग मंथ वाइज अप्रैल से लेकर टिल सितंबर तक पूरा करंट अफेयर कवर करेंगे, प्लस स्टैटिक जीके कवर करेंगे, प्लस RBI रिलेटेड न्यूज कवर करेंगे, बैंकिंग अवेयरनेस पूरा कवर करेंगे, ठीक है, फाइनेंशियल अवेयरनेस पूरा यहां पर इस बैच में कंप्लीट किया जाएगा। ओके, ये RRB के लिए, SBI Clerk मेंस के लिए ये बैच है भाई। बाकी फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए वॉरियर 8.0, 7.0 दोनों है, किसी में भी आप लोग एनरोल करा सकते हैं। 8.0 रनिंग में चल रहा है, आज इसकी क्लास होने वाली है, ठीक है। <clears throat> आज नहीं होगी इसकी क्लास, ठीक है, ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे चलती है इसकी क्लास। और बाकी सारी चीजें आपको महापैक में मिल जाएगी। महापैक एक मेंबरशिप है, अगर आप ये मेंबरशिप लेते हैं तो इसमें सभी फैकल्टी के सभी बैचेस आपको मिलेंगे, इवन सभी फैकल्टी के सभी बैचेस सारे एग्जाम के। बस बाय करने के दौरान कोड याद रखना वाई वन सिक्स एट, ओके, इस पर 78% डिस्काउंट मिलेगा। या तो एप्लीकेशन से ले लो Adda247 एप्लीकेशन से, या तो फिर मेरे भाई आप लोग Adda247 एप्लीकेशन के अलावा Adda247 डॉट कॉम पे जाके भी ले सकते हो, ठीक है। और कोई डाउट हो तो बता दो भाई, मैं अपना जीए वाला पहले स्टार्ट कर लूंगा, डोंट वरी। जो अपना जीए वाला सेक्शन है उसको हम लोग पहले कर लेंगे, घबराने की जरूरत नहीं है। आज 12 बजे सेशन होगा, आज 12 बजे सेशन होगा, जो हम लोगों का एमसीक्यू का सेशन है फाइनेंशियल अवेयरनेस का, आज 12 बजे ही होगा, डोंट वरी, आज रात को नहीं खिंचेगा वो, ठीक है भाई। और कुछ डिफेंस के लिए हेल्पफुल है भैया, सबके लिए हेल्पफुल है, ठीक है, सभी के लिए हेल्पफुल है ये, ठीक है। 12 बजे मिलते हैं, तब तक के लिए खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, टेक केयर दोस्तों, राधे राधे। <clears throat>